जिसका कारण होता है कि किसान भाईयों को भारी नुक्सान होता है जो बकरी बारा महिने में दो बार बाच्या देने वाली होती है उस बकरी को 14 महिना, 18 महिना और 20 महिना भी लग सकता प्रेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूं कि सुर कुमार आप देख रहा है यादा गोट फर्म 2.0 आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि जो बकड़ी प्रेगनेंट हो जाती है उसको मातर 21 दिन में हम लोग कैसे जान पाएंगे कि ये बकड़ी प्रेगनेंट है या नहीं है इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं सबसे पहले किसान भाईयों को ये जानना बहुत ही जरूरी है कि बकड़ी हिट में आई है या नहीं आई है इसका पता कैसे करे अगर ये पता चल जाता है कि हाँ बकड़ी पुरी तरह हिट में आ चुकी है और उसके बाद बक्री को करस कराते हैं तो जो ये समस्या आता है बार बार हिट में आने का ये भी समस्या नहीं आएगा अगर बकरी हिट में आ जाती है तो कुछ बकरियां बोलने लगती है और पूश को डूलाने लगती है और कुछ बकरी इधर से उधर भागने लगती है और चरने में उतना ध्याने नहीं देती है ये सिम्टम अगर आपकी बकरी में दिख जाए तो समझ जाए कि आपकी बकरी ह हिट में आ चुकी है तो बकरी के हिट में आने के कितने दिर के बाद बकरी को कुरस कराना चाहिए इस बात का अगर सही पता किसान भाईयों को हो तो जो बार बार समस्य आता है बकरी को हिट में आने का और जो किसान भाई बकरी को कुरस कराते हैं और परसान होते हैं कि हमारी वक्री जो है बार-बार हिट में आ रही है ये समस्या आना भी बंध हो जाएगा पिसान भाईों की जन्कारी के लिए में में बता दूँ कि बक्री अगर हिट में आ जाती है उसके आठ या दस घंटा के बाद अगर अगर बक्री को अब करस कराते हैं, तो जो ये बार बार समस्या आता हिट में आने का, वो समस्या बिल्कुल जर्चे खत्म हो जाएगा, तो हमें चाहिए कि जब भी बकरी हिट में आती है, उसकी 8 या 10 घंटा के बाद ही बकरी को करस कराए, अब बात करते हैं, कि बकरी गाभीन हो जाती है, 21 इस दिन में उसका हम कैसे पता लगाएं कि बक्री गाबीन है या नहीं है जैसे कि बहुत से किसान भायों को इस बत का पता भी होगा कि बक्री को कुरस कराते हैं अगर बक्री गर्भोती नहीं होती प्रेगनेंट नहीं होती है तो 6 या 7 दिन के बाद या 21 दिन के बाद बक्री फिर से दोबारा हिट में आती है, बक्री अगर फिर से दोबारा हिट में आती है, तो उसका सिम्टम सेम टू सेम पहले जासा फिर से हो जाता है, फिर पोंच डोलाना चालू कर देगी, इधर से उधर भागना चालू कर देगी, खाने पिने पर ध्यान नहीं देगी, और उसके बचेदानी से जो discharge होता है वो पतला discharge होता है वो सफेद होता है अगर आपकी बकडी गरभवती नहीं हुई है तो पतला discharge करेगी सफेद कलर कर दिस्चार्ज करेगी अब बात करते हैं कि बकडी को करा दिये और मत्र 21 दिन के अंदर हम कैसे पता कर पाएंगे कि जो बकडी हमार उसे दोस्तों से छोटा सा request करूँगा कि अगर वीडियो को देखते दे आप यहां तक पहुँची गए है तो कम से कम वीडियो को लायक कर लिजेगा और वीडियो पर नहीं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि लाइक करने का सबस्क्राइब करने का नाही ज्स थाज़ कराने के 21 दिन के अंदर में हम कैसे पता कर पाएं कि जो बकरी हमारी है प्रेगनेट हुई है या नहीं प्रेगनेंट हुई है जिस डिस्चार्ज का कलरड फीलार होगा और पीले कलरका डिस्चार्ज कर रही है और बिल्कुल गाढ़ा कर रही है जो उसके बशेदानी में चिपके रहता है दो या तिन या चार घंटा तक चिपके रहा जाएगा इतना गाढ़ा रहता है अगर इस तरीके से जो आपकी बकरी डिशार्ज कर रही है तो बिल्कुल समझ जाए कि जो आपकी बकरी है प्रेंग कर दिशार्ज करना चालू कर दी है अगर इस प्रकार से अगर आपकी भी बक्री क्रोष करने के बाद गड़ा डिशार्ज करती है तो बिलकुल समझ जाए कि जो आपकी बक्री है प्रेगनेंट हो चकी है कोई समस्या नहीं है बहुत हिम्हत बुरने जनकारी मैं किसान भाइयो प्रेगनेंट नहीं हुई है और बक्री को फिर से ब्रीडर के पास चोड़ देते हैं बक्री को ब्रीडर के पास चोड़ने का कारण होता है कि बक्री हीट में नहीं होती है उसके बाद भी ब्रीडर करस कर देता है इसका नतीजा यह निकलता है कि जो बक्री प्रेगनेंट ह बक्री क्रोस्टेयर गिरा देती है। अगर इस प्रकार की गलतियां जो किसान भाइक करते हैं तो हमें चाहिए कि जब भी बक्री बीसिया एक इस दिन के अंदर या बाद में गढ़ा डिस्चार्ज करती हो तो दबारा करस बिलकुल भी नहीं कराएं अनिया था उनको इस नुक्सान का समना करना पड़ सकता है तो बक्री जब फोल हिट में आती है तो बक्री जो आपकी है खुद ब्रिडर के तरफ भागने लगती है और जो पीछे में सिम्टम बताया हूं दीखने लगता है अगर उस प्रकार से बक्री आपकी करती है तो ही बक्री को दोबारा करस कराएं और या था बिलकुल भी दोबारा करस नहीं कराएं आसा करता हूं यह जो जनकारी आप दोस्तों को मैं देने का प्रियाश क